ऐपवा राज्य सचिव शशि यादव आज लालबाग पहुंची धरनार्थियों के साथ एकजुटता जाहिर की। शशि यादव ने कहा कि देश में अब सरकार इस हद तक गिर गई है कि आंदोलनकारियों से खाना व कम्बल छीनने का काम रही है। लालबाग सत्याग्रह आज छठे दिन भी जारी। एनआरसी एनपीआरसीए के खिलाफ आज छठे दिन लालबाग का सत्याग्रह जारी रहा। आज सत्याग्रह में ऐपवा राज्य सचिव सह भाकपा माले केंद्रीय कमेटी सदस्य शशि यादव, सीपीआई जिला मंत्री नारायण जी झा, भाकपा माले पोलिट ब्यूरो सदस्य सह मिथिलांचल प्रभारी धीरेन्द्र झा, जनवरी जागरण समिति के अभिमन्यु, अंकिता, तन्मय, ज्योति, धीरेन्द्र और चंदन ने आकर एकजुटता जाहिर किया। धरना को संबोधित करते हुए श्री यादव ने कहा कि आज देश में अघोषित आपातकाल का दौर जारी है। मोदी शाह तानाशाही का हद पार कर गई है। अब पुलिस इस हद तक गिर गई है कि आंदोलनकारियों से कंबल व खाना छीन ले रही है। ये देश अब बर्दाश्त नहीं करेगा। उन्होंने कहा कि कोर्ट ने सरकार को चार हफ्ते का समय दिया है। उन्होंने कहा कि चार सप्ताह में गांव-गांव में आंदोलन शुरू होगा और सरकार को जनता के सामने झुकना होगा। श्री यादव ने कहा कि आज यूपी में आज गुंडा राज कायम हो गया, आंदोलनकारियों पर दमन कर रही है। अगर योगी की सरकार दमन पर रोक नहीं लगाती है तो अब पूरे देश में महिलाओं का आंदोलन तेज होगा और मोदी योगी दोनों को सत्ता से उखाड़ फेंकेगा। उन्होंने कहा कि एनआरसी सीएए एनपीआर के खिलाफ 24 फरवरी को विधानसभा मार्च और 25 जनवरी को मानव श्रृंखला को सफल बनाने की अपील की। वहीं सीपीआई के जिला मंत्री नारायण जी झा ने कहा कि आज पूरे देश के अंदर एनआरसी सीएए के खिलाफ आंदोलन की अगुवाई वामपंथ कर रही है। उन्होंने कहा कि सरकार जब तक इस कानून को नहीं लेती है तब तक यह आंदोलन रुकने वाला नहीं है। वहीं नजरे आलम ने कहा कि अब यह आंदोलन दबने वाला नहीं है। जितना पुलिस प्रशासन तबाह करेगा उतना आंदोलन तेज होगा। अब ये आंदोलन दबने वाला नहीं है। धरना में मंच संचालन मोतीउर रहमान ने किया। धरना को एआईएसएफ के शरद कुमार सिंह, राजद नेता विमलेश यादव, माले नेता सादिक भारती, भूषण मंडल, कांग्रेस नेता रमन कुमार झा, शिक्षक नेता विनोद भारती, राजद नेता जफर इमाम, संदीप चौधरी, संतोष यादव, संजीव मिश्रा, विद्यानंद राम, प्रिंस राज राशिद खान, संदीप चौधरी, मयंक यादव, मुर्शून्य तालिब सहित सैकड़ों लोगों ने संबोधित किया।